The correct match between item one and item two is. Now guys ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें आपका जो भी एंजाइम से रिलेटेड आपका जो डाउट है या क्वेश्चंस हैं वो सब कवर हो जाएंगे। ना सबसे पहले गाइस समझने, इसको आगे बढ़ने के लिए आपको एंजाइम्स क्या होते हैं हल्का सा एक आइडिया होना चाहिए। नो एंजाइम्स बेसिकली वे प्रोटीन मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है। तो प्रोटीन मॉलिक्यूल्स हैं, अब जैसे हमारी बॉडी में मल्टीपल रिएक्शंस होती है ना, तो ये एक तरह से कैटलिस्ट का काम करते हैं, ठीक है। और to be more specific biological catalyst का काम करते हैं ये लोग एंजाइम्स। और रिएक्शन करते कैसे हैं, देखिए मैं आपको थोड़ा सा ऊपरी ऊपरी तौर पे बता रहा हूँ जितना ज़रूरी है, क्योंकि नहीं ज़्यादा बायोलॉजी का वाला घुस जाएंगे, जितना ज़रूरी है उतना ही देखते हैं। देखिए एंजाइम्स क्या हैं बेसिकली, देखिए सबस्ट्रेट वे हैं कि जो कि आपकी रिएक्शंस कर रहे हैं, सबस्ट्रेट। एंजाइम एक कैटलिस्ट की तरह है। तो एंजाइम करता क्या है, ये जो एक्टिव साइट्स है ना, सबस्ट्रेट को इस तरह से घुसा देता है, होल्ड कर लेता है और फर्दर रिएक्शन ये कराना शुरू कर देता है। समझ आपको। दूसरा एक टर्मिनोलॉजी होती है रिसेप्टर्स, अभी आपने एक क्वेश्चन में भी देखा था। नो रिसेप्टर्स बेसिकली एंजाइम्स ही होते हैं, ठीक है। ये वे एंजाइम्स होते हैं जो हमारी बॉडी के अंदर कम्युनिकेशन सिस्टम है, स्पेशली किसी तरह की रिएक्शन हो रही है, कोई भी इंपॉर्टेंट जो कम्युनिकेशन है, मतलब किसी टाइप के भी रिसेप्टर हो सकते हैं, किसी भी अलग-अलग तरह के रिसेप्टर, कोई न्यूरोट्रांसमिट कर रहा है, कोई आपकी जो केमिकल रिएक्शंस हो रही है उनको कम्युनिकेशन दिमाग तक पहुंचा रहा है, समझ रहे हैं आपको। तो रिसेप्टर बेसिकली वे एंजाइम्स हैं जो कि कम्युनिकेशन में पार्ट करते हैं बॉडी में, ठीक है। फिलहाल इतने से समझ के आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि जो आपका रिसेप्टर है वो क्या हो गया, एक मॉलिक्यूल्स हैं, वे एंजाइम मॉलिक्यूल्स हैं जो कि कम्युनिकेशन सिस्टम के लिए आपके यूज होते हैं। नाउ गाइस ये डायरेक्ट आपको थोड़ा सा पता, थियोरेटिकल बेस्ड क्वेश्चन है तो इसमें ज्यादा कुछ है नहीं। तो रिसेप्टर सी का आंसर क्यू हो जाएगा, तो इससे मैं क्या कर दूंगा, सी का आंसर क्यू है तो इसको काट दीजिए और इसको भी काट दीजिए फिलहाल, ठीक है। अब ये देखते हैं कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर क्या होता है। नो बेसिकली जैसे आपको बताया एंजाइम में क्या है, एक्टिव साइट्स होती हैं, तो ये क्या करता है, सबस्ट्रेट को डाल के रिएक्शंस करना शुरू कर देता है। नाउ कुछ दवाइयां होती, कुछ ड्रग्स हैं, ठीक है, वे ड्रग्स करती क्या हैं, इन सबस्ट्रेट के साथ कंपटीशन करके इन क्या करती हैं कि इनको तो एंजाइम में यहाँ पे जो एक्टिव साइट्स है इसमें फिट नहीं होने देती, खुद आके चिपक जाती हैं इस पे, तो उसको क्या बोलते हैं आप, कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर्स, ठीक है। बस इतना ही है, इतना ही समझने की जरूरत है आपको। सो, इसका मतलब क्या होगा, कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर्स क्या है, वे दवाइयां जो कि वे मॉलिक्यूल्स हैं जो कि molecule binding to the active site of the enzyme चिपक जाके चली जाती हैं, सबस्ट्रेट को नहीं, या जो नॉर्मल रिएक्शन होनी चाहिए थी उसको नहीं होती, कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर उन पे जाके दवाइयों पे चिपक जाते। कोई भी जो भी दवाइयों का कुछ जो प्रोसेस होता है उनको करती होंगी। तो बी का आंसर आपका पी हो गया, तो डी ऑप्शन इसमें आपका करेक्ट हो गया। नाउ अगेन देखते हैं एलोस्ट्रोपिक एलोस्टेरिक इफेक्ट क्या होता है? एलोस्टेरिक इफेक्ट बेसिकली क्या है कि जब आपका कोई इनहिबिटर है या कहें तो जो ड्रग है आपकी, वो नॉर्मल एक्टिव साइट में फिट होने के बजाय किसी दूसरी साइट में फिट हो जाता है। ये तो क्या है, एक्टिव साइट है, मेन एक्टिव साइट है, लेकिन इसके अलावा दूसरी किसी पोजीशन पे जाके फिट हो जाए, जैसे इसमें हो गया, इसे एक तरह से कर दी कि पुश कर दिया ऊपर, शेप चेंज कर दी, तो ये क्या हो जाएगा? बेसिकली सिंपल गाइस डेफिनेशन है, आपको इस तरह से याद कर लेना बस, तो सही रहेगा, इसमें ज़्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे आप। तो एलोस्टेरिक, एलोस्टेरिक साइट क्या है या एलोस्टेरिक इफेक्ट क्या है कि जब एलोस्टेरिक साइट में जाके ड्रग घुस जाती है, मेन एक्टिव साइट में जाके नहीं घुसती, किसी दूसरी पोजीशन पे जाके चिपक जाती है, तो उसको क्या बोल देते हैं, एलोस्टेरिक इफेक्ट। सो इससे जो आपका ए का ऑप्शन क्या हो गया, R, molecule binding to a site other than the active site. Now again poison क्या है, पॉइजन में क्या है गाइज, बेसिकली जो ये एक्टिव साइट में आपकी ड्रग या सबस्ट्रेट घुसता था, या आप इस केस में तो ड्रग ही होगा, तो अगर भी स्ट्रोंग कोवलेंट बॉन्ड के साथ चिपक जाती है तो क्या होता है, कोवलेंट बॉन्ड स्ट्रोंग है तो टूटना आसान नहीं होता, निकलती नहीं है, तो उससे क्या होता है वो एंजाइम ब्लॉक हो जाता है और एंजाइम जो वे हैं वे काम नहीं करते, तो हम ये कह देते हैं एंजाइम एक तरह से पॉइजन हो, समझ आपको। तो पॉइजन सिंपल क्या है, जब कोवलेंट बॉन्ड या किसी स्ट्रोंग बॉन्ड के साथ चिपक जाए वो साइट ब्लॉक हो जाती है और एंजाइम पॉइजनड हो जाता है। हेंस क्या हो गया इसका, डी का ऑप्शन हो गया आपका, molecule binding to the enzyme covalently. तो गाइज ये था जो थियोरेटिकल जितना भी मैं हो सकता था आपको इजी करने की कोशिश करिए, जितना मैंने समझा उतना अगर आपको याद हो गया तो दिक्कत नहीं होगी आपको, क्योंकि एनसीईआरटी में इससे ज़्यादा कुछ है भी नहीं।